Hi guys, secure your hacks के बग बाउंटी कोर्स में आपका स्वागत। हमारा आ, इस वीडियो का टॉपिक है XSS. XSS full form cross site scripting. तो पहले आइए जानते हैं क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग होता क्या है। Basically cross site scripting OWASP top ten का एक मेजर बग है, ठीक है, जो कि आज भी बहुत सारे वेबसाइट में पाया जाता है और आज भी इसे one of the most found vulnerability हम इजीली कह सकती है। हमेशा टॉप टेन में आपको क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग दिखेगा ही, किसी सबसे ज़्यादा फाइंड होता ही होता है। और उसके साथ साथ cross script cross site scripting के बहुत तरीके के टाइप्स भी होते हैं, ठीक है। और जितने भी मेजर्स हैं, लाइक बहुत सारे ब्राउजर्स के ऊपर भी अब सिक्योरिटी इम्प्लीमेंटेशन हो गए हैं क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए। उसके बावजूद भी क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग को बाईपास करने के लिए भी इसीलिए बहुत सारे मेथड मार्केट में निकल चुके हैं। और क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग एक बेसिकली ऐसा बग है जो one of the easiest bug हम कह सकते हैं, जो एक लाइक एक नया बग हंटर जो जब वो अपने करियर की शुरुआत करता है वो ईजिली इसे फाइंड कर सकता है किसी भी वेबसाइट में। और हो सकता है कि एक लेवल के बाद जो क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग है वो अलग अलग तरीके का फाइंड हो, बट जो ईजीएस्ट टाइप के जो क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग होते हैं जिसमें सिंपल पेलोड डाल के हम निकाल लेते हैं, जो कि अभी हम आगे जाके देखेंगे इस कोर्स में, वो उस टाइप के क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग एक अगर आप नए बग हंटर भी हैं तो ये एक ऐसा बग है जिससे आप स्टार्ट करना ज़रूर चाहेंगे, क्योंकि यही है basics of bug bug bounty आपके लिए, ठीक है। तो इस बात को लेकर चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं आज का क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग का। तो क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग पहले होता क्या है, आइए ये देखते हैं, XSS, ठीक है। तो मैं पहले ही पोर्टस्वीगर को धन्यवाद देना चाहूँगा, वहाँ से हमने खूब रेफरेंस लिए हैं और वहीं का हम लैब वगैरह भी शो करेंगे, क्योंकि पोर्टस्वीगर है जो है एक क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग के लिए बहुत अच्छा रिसोर्स है, जिसको हम अभी आपको लिंक वगैरह सारा चीज़ एंड में रिकमेंड भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगेन। तो क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग एक वेब सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी है, जैसा आपको आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। वो क्या करता है, वो अलाउ करता है अटैकर को जैसे इंटरेक्शन कंप्रोमाइज करने के लिए, ठीक है। कैसे इंटरेक्शन कंप्रोमाइज करता है बताते हैं। देखिए देखिए पहले हम उसको पूरा अच्छे से आपको समझाते हैं। मान लीजिए जैसे हमने ये हम एक इमेज के फॉर्म में आपको समझाना चाहेंगे, ठीक है। ये एक अटैकर है, ठीक है। ये मान लीजिए मैं एज एक हैकर काम कर रहा हूँ, ठीक है, और आप एक तरीके के विक्टिम हैं, या फिर हम इसका नाम रख देते हैं टारगेट विक्टिम नंबर वन, ठीक है। अब क्या है, मान लीजिए हमने इसे ऐसा एक लिंक भेजा, ठीक है। अब क्या है कि ये जावा स्क्रिप्ट में हम इंजेक्ट कर पा रहे हैं डेटा। बेसिकली हो क्या रहा है XSS में, होता क्या है, कि XSS एक इंजेक्शन टाइप अटैक है जिसमें हम वेबसाइट का जावा स्क्रिप्ट अल्टर कर पा रहे हैं, एच टी एम एल टैग डाल पा रहे हैं। मतलब अगर हम उसमें एक नया एक नया एच टी एम एल टैग डालना चाहते हैं, बॉडी टैग, टाइटल टैग, तो हम डाल सकते हैं। एक नया जावा स्क्रिप्ट कोड डालना चाहते हैं XSS के तरीके से, तो हम डाल सकते हैं। तो बेसिकली XSS एक ऐसा वल्नरेबिलिटी है जिसके थ्रू हम हम विक्टिम के विक्टिम जो वेबसाइट यूज कर रहा है, जो जिस वेबसाइट से इंटरेक्ट कर रहा है, उसमें हम अपना जावा स्क्रिप्ट डाल सकते हैं। बेसिकली अगर हम उसमें अपना जावा स्क्रिप्ट डाल पा रहे हैं, अगर हम किसी भी वेबसाइट के अंदर जावा स्क्रिप्ट अपने हिसाब से डाल पा रहे हैं, बेसिकली हम उस ब्राउजर पे वो क्या दिखा रहा है, क्या हो रहा है, क्या एक्शन है, वो पूरा कंट्रोल कर सकते हैं बेसिकली जावा स्क्रिप्ट के थ्रू। तो हम सिंपली से सिंपल तरीके से कह सकते हैं XSS एक ऐसा वल्नरेबिलिटी है दैट अलाउज अस टू, हमें अलाउ करता है अपना इनपुट डाल के जावा स्क्रिप्ट इंजेक्ट करने का। और इससे लाइक बहुत चीज़ हो सकती है जिसको भी हम जानेंगे। जैसे एक एग्जांपल हम दे रहे हैं, हम पूरा वेबसाइट ही कोई मतलब उस पर कुछ भी दिखा सकते हैं, उसका टैग वैग के साथ खिलवाड़ कर सकते हैं, हम कुकी स्टील कर सकते हैं, तभी इस इमेज से और अच्छे समझते हैं। तो ये अटैकर ने क्या किया, आप जैसे देख सकते हैं, पहले ये लिंक सेंड किया और ये वाला जो डेटा है script tag S R C attribute script S R C is equal to, और ये लिंक जो है evil user dot net bad script dot J, ये जावा स्क्रिप्ट फाइल हमने इंजेक्ट कर दिया इसके ब्राउजर में। हमने ये जावा स्क्रिप्ट फाइल इसके ब्राउजर में इंजेक्ट कर दिया, ठीक है, इसके इसके में इंजेक्ट कर दिया। अब क्या है, जैसे इंजेक्ट किया तो अगर अगर ये लॉगिन पेज था तो उस पर जो पासवर्ड डालेगा हम वो भी चुरा सकते हैं। पासवर्ड करने के बाद जब वो लॉगिन कर लेगा तो हम उसका कुकीज़ भी चुरा सकते हैं। मतलब हम पूरा क्लाइंट साइड वाला पार्ट कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि हम लाइक ये विक्टिम जो भी करेगा हम उसका सेंसिटिव डाटा ले सकते हैं, मदर का नाम ले सकते हैं, पासवर्ड ले सकते हैं, अगर कुछ पैसा ट्रांसफ़र कर रहा है उसका डेटा ले सकते हैं, उसके साथ भी खिलवाड़ कर सकते हैं, अपना अकाउंट डाल के पैसा निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सिचुएशन पे डिपेंड एक्चुअली करेगा कि इम्पैक्ट होता क्या है। तो ये हो गया आपका XSS। बेसिकली XSS एक ऐसा वल्नरेबिलिटी है जिसके थ्रू हम जावा स्क्रिप्ट इंजेक्ट कर पाते हैं सिंपल लैंग्वेज में। चलिए अब देखते हैं जावा इसके टाइप्स कितने होते हैं, ठीक है। तो जैसा हम बता रहे थे, एक्चुअली में ब्रॉड ब्रॉड अगर सेंस में कहा जाए, ठीक है, तो इसके एक्चुअली थ्री टाइप्स होते हैं। ब्लाइंड XSS क्या है वो हम आखिरी में पढ़ेंगे, ठीक है, पहले ये तीनों जानते हैं। तो पहला टाइप हो गया Reflected XSS, ठीक है, तो Reflected XSS हो गया, दूसरा हो गया स्टोर्ड XSS, तीसरा हो गया डॉम XSS, ठीक है। तो ये तीनों जो है एक तरीके से आप कह सकते हैं लेगेसी टाइप का जो होता है ना, लेगेसी टाइप्स है ऑफ क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग, ठीक है, जिसको भी हम पढ़ेंगे। और ये जो ब्लाइंड XSS है ये क्या है भैया, ये है आप कह सकते हैं मॉड-, मॉडर्न हैकिंग का मॉडर्न हैकिंग ने इसे आप कह सकते हैं जन्म दिया है और ब्लाइंड एक्सेस को। तो ब्लाइंड एक्सेस बेसिकली होता क्या है कि ये तीनों तरह का एक्सेस इंक्लूड कर देता है, ठीक है। बस दिक्कत यही है ना कि जब इंजेक्ट करते हैं तो हमें नहीं पता चलता है कि एक्चुअली में एक्सेस है क्या, है कि नहीं वहाँ पे, ठीक है। हमें यह भी नहीं पता चलेगा कि हमारा पेलोड एग्जीक्यूट होने का चांसेस क्या है, कुछ भी नहीं पता चलेगा, ठीक है। हम बस अंधाधुन मतलब आ, मतलब ब्लाइंड जैसा लिखा हुआ है, है हम अंधकार में अपना बस पेलोड डालते जाएंगे हर जगह और उम्मीद करेंगे कि ये पेलोड कहीं ना कहीं एग्जीक्यूट होगा और कुछ हम उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो उसको ब्लाइंड एक्सेस कहेंगे, जिसको क्या हम आगे में पढ़ेंगे, इसे फाइंड कैसे करते हैं, एग्जीक्यूट कैसे करते हैं, सब चीज़, ठीक है। अब अब हमारा है XSS का इम्पैक्ट क्या होता है, उसके बाद हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ XSS, ठीक है। तो पहला आप जैसे देख रहे हैं साइट डिफॉर्मेशन, तो आइए, तो मैंने इसीलिए बस इम्पैक्ट जो बेसिक बेसिक इम्पैक्ट था, अभी मैं बस आपको जैसे साइट डिफॉर्मेशन ये दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे मैं ये एंड पॉइंट XSS से वनरेबल है, ठीक है। हमने किया I M G S R C, ठीक है, एक्स। अब हम मान लीजिए जैसे ये वाला इमेज है, ठीक है, यहाँ पे कोई इमेज हमें दिख रहा है, ये बन, इसको हम डालना चाहते हैं इस वेबसाइट में, इसका लिंक अगर कॉपी हो जाएगा तो हम लिंक कॉपी करेंगे, कॉपी इमेज एड्रेस मान लीजिए डाल दिए। देखिए अब यहाँ पे कुछ आ रहा है, ये हो नहीं पा रहा है क्योंकि हो सकता है सी ओ आर एस वगैरह कुछ लगाओ। आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना कुछ आ रहा है। अब जैसे ये वाला नहीं डालते हैं, ठीक है, और कुछ डालना है, इनपुट टैग डाल दिए। ये अभी H T M L injection ही चल रहा है सर, हमने अभी जावा स्क्रिप्ट इंक्लूड करना ट्राई भी नहीं किया है, ठीक है। यहाँ पे बॉक्स लें। अब इसी तरह मान लीजिए हमको डालना है कुछ और झमेल करना है, ठीक है, जैसे जैसे यहाँ पे हमको बटन डालना है तो हम पूरा XSS के थ्रू सब कर देंगे, ठीक है। बटन टैग आ गया, ठीक है, बटन है ये। अब हमें डालना है कुछ और, जैसे कुछ भी, अब जैसे एक ये हो गया डिटेल्स, ये देखिए इसके अंदर भी हम डेटा डाल सकते हैं पूरा। जैसे इसको ऐसे करेंगे पूरा डेटा नीचे दिखेगा, बंद करेंगे खत्म हो जाए। तो हम पूरा खिलवाड़ कर सकते हैं वेबसाइट के साथ, site deformation, cookie stealing, website का कुकी क्या होता है मैं बताऊंगा, उसी के साथ दिखाऊंगा। ओपन रिडायरेक्शन बस एक यही है कि इसका इम्पैक्ट कह सकते हैं, लोकेशन ट्रैकिंग भी मतलब आप कह सकते हैं। अब क्या है कि लोकेशन ट्रैकिंग ये सब सब सेम सेम चीज़ हो गया। हम एक बार जैसे कुकी स्टीलिंग आपको बताएंगे तो आप ये तीनों समझ जाइएगा कि कैसे होता है, ठीक है। अब अकाउंट टेक ओवर कैसे होता है, अगर हम कुकी स्टील कर पा रहे हैं और हम कोई सेंसिटिव कुकी स्टील कर लिए तो भैया अकाउंट टेक ओवर हो जाएगा उससे। और ये होता है बड़ा रेयर केस, बहुत रेयर केस है इस जिस, और एक्चुअली ये नॉर्मली फाउंड नहीं होता है एल एफ आई और आर सी बग, जैसे remote code execution bug, but application पे कभी कभी डिपेंड करता है और कभी कभी हो जाता है। जैसे जैसे मैंने बहुत सारे ब्लॉग देखे हैं, बहुत सारे तो नहीं कहूँगा, चार पांच ही ऐसे देखे हैं जहाँ पे L F I, L F I stored XSS के थ्रू हो पाया है बेसिकली, बेसिकली। और आर सी एक बार देखा है मैंने, जिसका मैं अभी ब्लॉग आपको नेक्स्ट वीडियो में हम शेयर भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम शुरुआत करते हैं Reflected XSS का, ठीक है। आइए तो हम देखते हैं पहले Reflected XSS क्या है। तो Reflected XSS मैं सिंपली बताऊं तो सबसे सिंपल तरीका है क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग फाइंड करने का, ठीक है। और ये सबसे सिंपल वैरायटी है, ठीक है। अब जैसे हम इमेज में भेजे ना, ठीक है, जैसे ये इमेज था, अब इसमें जैसे हम ये लिंक भेजे इसको, ठीक है, इस विक्टिम को, कुछ नहीं होगा, जो इसका ब्राउजर है उसी में ये टैग चला जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हम बताते हैं आपको क्या होता है। जैसे, जैसे मतलब बेसिकली अगर ये जब एक वेबसाइट, जैसे हम अगर पेलोड भेज रहे हैं और वेबसाइट उसको रिसीव कर रहा है और जो चीज़ रिसीव कर रहा है बेसिकली उसी को वेबसाइट के कोड में डाल दे रहा है विदाउट सोचे समझे, अनसेफ वे में। मतलब मान लीजिए जैसे हम ये डालें, ठीक है, तो ये रिसीव किया, वेब, वेबसाइट रिसीव किया और इसको जैसे ये स्क्रिप्ट एस आर टी इसके ऊपर देख रहे हैं, ओपन टैग क्लोज टैग ये सब लगा हुआ है, इसको भी बिना सोचे समझे इसको इनकोड नहीं किया, कुछ नहीं किया, बस चुपचाप रिफ्लेक्ट कर दिया। जैसे हम दिखाते हैं आपको Reflected XSS का सबसे बेसिक एग्जाम्पल हम देखते हैं। हम डालते हैं यहाँ बिंग और इसका सोर्स कोड देखते हैं पहले। तो आप देख रहे हैं रिफ्लेक्ट मतलब, रिफ्लेक्ट मतलब आपके सामने दिखना, मिरर में जैसे हम रिफ्लेक्ट अपना चेहरा करते हैं, तो इसी तरह हमने ये डाला और ये आप देख रहे हैं अपना रिफ्लेक्ट हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब हम इसमें डालते हैं बिंग, बैटमैन डाल के देख लेते हैं। आइए भैया, ये बैटमैन भी रिफ्लेक्ट हो रहा है क्या? देखिए भैया बैटमैन हमने डाला, बैटमैन भी रिफ्लेक्ट हो गया। अब हम डाल के देखते हैं गाइस इसमें अपना पेलोड स्क्रिप्ट अलर्ट वन, ये XSS का सबसे लेगेसी पेलोड है। Script tag basically JavaScript inject करने के लिए यूज होता है, ठीक है। और स्क्रिप्ट टैग ओपन करके क्लोज करने के बाद इसके बीच में जो चीज़ है वो जावा स्क्रिप्ट रहता है, ठीक है, स्क्रिप्ट। और आप देख सकते हैं इसको हम कर दे प्रोसीड टू, ठीक है, ये हमने इंक्लूड किया और ये अलर्ट पॉपअप हो गया हमारा, ठीक है। अब इसको हम इसको इधर ले आए, ठीक है। अब देखिए जैसे हम अलर्ट को यहाँ पे निकालते हैं, देख रहे हैं जो चीज़ हमने डाला था, हमने ये पेलोड डाला था स्क्रिप्ट अलर्ट अलर्ट, ठीक है, हमने ये पेलोड डाला था script alert, script tag open alert और स्क्रिप्ट टैग क्लोज। एक बार नोटपैड में इसको उठा के डाल भी देते हैं। हमने ये पेलोड डाला और यही चीज़ एग्जैक्ट हम देख सकते हैं यहाँ रिफ्लेक्ट हुआ, और रिफ्लेक्ट होने का मतलब है एग्जीक्यूट हुआ। अब देखिए एक और चीज़ हम बताना चाहेंगे, जैसे हमने इस वेबसाइट पे व्यू पेज सोर्स क्लिक किया, एक ये सोर्स हो गया, ठीक है, ये ओरिजिनल सोर्स होता है। किसी भी वेबसाइट का अगर हम व्यू सोर्स कर रहे हैं जाके, तो ये इसके क्लाइंट साइड के कोड का ओरिजिनल सोर्स होता है। लेकिन अगर हम कंट्रोल शिफ्ट आई क्या इस कंट्रोल शिफ्ट आई क्लिक करें, वेट, अगर हम control C T R L plus shift I, ठीक है, अगर ये क्लिक करें तो ये भी एक तरह का सोर्स कोड होता है, ठीक है, लेकिन ये ये बेसिकली हल्का मॉडिफाइड होता है, ठीक है। मतलब मान लीजिए अगर यहाँ पे कोई जावा स्क्रिप्ट ऐसा है जो इसमें टैग और इंजेक्ट कर रहा है, जो कि हम आगे आने वाले केस में देखेंगे, तो वो इंजेक्ट करके देखेगा। जैसे हमारा, या फिर मान लीजिए मान लीजिए जैसे हमने यहाँ पे पी टैग ओपन किया होता और क्लोज नहीं किया होता, ठीक है, अगर यहाँ पे पी टैग हमने क्लोज नहीं किया होता तो ये ब्राउजर खुद ब खुद यहाँ पे पी टैग क्लोज करके हमें दिखाता। जैसे देख देखिए आप, अब यहाँ तक तो अपना सेम है, मेटा टैग वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है, अब देख सकते हैं अभी हमारा ऑलमोस्ट सेम आएगा सारा चीज़, क्योंकि ऐसा कुछ यहाँ पे है नहीं हमारे लिए, ठीक है। लेकिन हम आगे जाके देखेंगे कि ये वाला जो होता है अपना और ये वाला जो व्यू सोर्स है वो हमें थोड़ा डिफरेंट होता है किसी किसी केसेस में, जहाँ डॉम वगैरह, मतलब हम आगे जाके देखेंगे और समझेंगे, ठीक है। तो अब इसको हम क्लोज करते हैं, ठीक है। मेनली ये डिफरेंट, अब जैसे नॉर्मल जेएस जो आजकल जे क्वेरी वगैरह यूज होता है उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, वो उसमें हमेशा व्यू सोर्स और ये वाला पेज सेम रहता है, ठीक है। लेकिन अब आजकल जो वेबसाइट है वो रिएक्ट जेएस में बनने लगा है, ठीक है, रिएक्ट जेएस, एंगुलर जेएस, ठीक है। तो इन सब के केस में जो कंट्रोल शिफ्ट है आई वाला जो होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है as compare to view source वाला, ठीक है। और जब तक ये टैग आपका यहाँ रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है ना कंट्रोल शिफ्ट आई वाले में, तब तक आप तब तक वो एग्जीक्यूट होगा भी नहीं, ठीक है, चाहे यहाँ पे कितना भी रिफ्लेक्ट हो जाए, ठीक है। और जैसे नोड जेएस में भी बहुत डिफरेंस होता है, ठीक है। तो ये हो गया था अपना बेसिक Reflected XSS का, ठीक है। अब बर्पसूट पे कुछ कुछ हमारे लैब है, आइए पहले हम Reflected XSS के लैब देखेंगे, फिर हम चलेंगे यहाँ से डॉम XSS पे, ठीक है। तो सबसे बेसिक लैब देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे XSS के बारे में और डीप में आने वाले नेक्स्ट वीडियोस में, ठीक है। अब देख सकते हैं ये बेसिक XSS का लैब है, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं ये वाला सिर्फ XSS लैब। तो यहाँ पे आप सिंपली देख सकते हैं सॉल्यूशन वगैरह भी दिया रहता है, सब चीज़ दिया रहता है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। मैंने क्लिक कर दिया है ये लैब एक्सेस करने के लिए, थोड़ा टाइम लगेगा बट ये एक्सेस हो जाएगा, ठीक है। और जब तक हम दूसरा भी अपना ला के यहाँ रख लेते हैं, ठीक है, इसको हम चेक करने वाले हैं, ठीक है। जैसे ये हो गया, ये अभी हम सारा देखेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे ये पढ़ते हैं reflected XSS into HTML contents with nothing encoded, ठीक है। अब हम यहाँ पे ये Reflected XSS है, तो जैसा मैंने वहाँ सिखाया हमने बिंग डाला। अब हम सोर्स कोड में जाएंगे और देखेंगे क्या बिंग रिफ्लेक्ट हो रहा है। हाँ हाँ जी हो रहा है, ठीक है। अब देखेंगे क्या हमारे लेगेसी वाला हो रहा है, स्क्रिप्ट अलर्ट स्क्रिप्ट ये। अब देखते हैं, आप देख सकते हैं हमने डाला स्क्रिप्ट अलर्ट स्क्रिप्ट और एग्जैक्ट सेम चीज़ यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो बस अब हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाना है और ऐसे एग्जीक्यूट कर देना है और अपना यहाँ पे हो गया। अब क्या है, जैसे अलर्ट में भी डिफरेंट मेथड होते हैं, जैसे अलर्ट हो गया, प्रॉम्प्ट हो गया, ठीक है। अब ये सब कहाँ से जाने हम अभी देखेंगे तुरंत थोड़ी देर बाद, ठीक है। अब ये इसके अंदर भी बहुत चीज़ें होती हैं, जैसे डॉक्यूमेंट डॉट कुकी, ये अब डॉक्यूमेंट डॉट कुकी कुकी को रिप्रेजेंट करता है, ये अलर्ट के साथ आता है, रुकिए निकालते हैं आप। तो बेसिकली इस वेबसाइट पे एक्चुअली में कोई कुकी है नहीं, तो इसीलिए यहाँ पे ये दिखा नहीं रहा है। लेकिन जब हम डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट डॉट डोमेन करते हैं, देखिए ये डोमेन का नेम आ गया, ठीक है। अब लाइए हम डॉक्यूमेंट डॉट कुकी के लिए यहाँ एक बार ट्राई एग्जीक्यूटिंग करें, डॉक्यूमेंट डॉट कुकी। अब हमको इसको अलर्ट के अंदर भी डालना है तो वो भी डाल देते हैं। इसका भी कोई कुकी नहीं है, ठीक है। मेरे पास इमेजेज है, पीओसी है, जो हम आप भी आपको आने वाले में दिखाएंगे कि कुकी भी लीक होती है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे और भी कुछ हम कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हमको किसी को, ये हम मान लीजिए किसी विक्टिम को भेज रहे हैं, ठीक है, हमको इस पेज में दिखाना है कि आपका वेबसाइट हो गया है, तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं I am from Secure Hacks and I have hacked your website. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया, I am from Secure Hacks and I have hacked your website. तो हम ये सब चीज़ कूल कूल चीज़ें भी कर सकते हैं एक्सएसएस से, डिफॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हम सिंपली कुछ नहीं कर, मतलब जैसे अगर हमें इस साइट को डिफॉर्म करना है, हम कोड पे जाते हैं, हमारा यहाँ रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। आप कुछ नहीं कीजिए, आप मान लीजिए स्क्रिप्ट टैग को हमने स्टार्ट कर दिया, ठीक, लेकिन क्लोज ही नहीं किया, ठीक है, लाइए हम क्लोज ही नहीं करते हैं इसको। अब क्या होगा, अब देख रहे हैं बाकी वो सब भी गायब हो गया, ठीक है। अब इसका हम कोड उठा के देखेंगे तो आप देखिएगा ये सब आपका टेक्स्ट बन चुका है, अब टेक्स्ट से भी कम हो चुका है, मतलब ये स्क्रिप्ट टैग के अंदर आ गया, नहीं क्लोज हुआ ही नहीं है, तो वेबसाइट भी अब सही से काम नहीं करेगा। अब इसमें अलग अलग हम बहुत चीज़ें डाल सकते हैं, ठीक है। आप पे डिपेंड करना है, करता है आप कितना डिफॉर्म करना चाहें, क्या नहीं करना चाहें। तो ये हो गया बेसिक अपना Reflected XSS. अब इससे टफ क्या होता है हम वो भी देखना चाहेंगे, आइए देखा जाए।
नेक्स्ट लैब लैब जो हम करने वाले हैं वो है Reflected XSS into context with most tag and attribute block. ठीक है, अब क्या होता है कि बहुत से केस में क्या होता है कि वेबसाइट, अब जैसे क्या है, जैसा हमने बोला कि मॉडर्न ब्राउज़र जो है बहुत सारे, या फिर अब क्या है कि ऑफकोर्स दुनिया को पता है कि अगर स्क्रिप्ट अलर्ट से स्लैश स्क्रिप्ट से अगर एक्सेस होता है तो सबसे बढ़िया इसी को ब्लॉक कर दे, तो बहुत सारे वेबसाइट डायरेक्ट इसी को फिल्टर कर देते हैं, आपके स्क्रिप्ट टैग को भी फिल्टर कर देते हैं। तो एक्चुअली में एक्सेस को पाने के लिए बहुत सारे टैग होते हैं, बहुत सारे टैग, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम आपको बेस्ट बेसिकली दिखाता हूँ गाइस, जैसे एक पे एक ये है ऑसम एक्सेस का, ये बनाया है हमारे ऑसम एक्सेस ने, सोमदेव भाई ने, ठीक है। ये भी एक fellow bug bounty hunter and researcher है, ठीक है। और इनका एक रेपो है ऑसम एक्सेस, और आप इस पर देख सकते हैं इस पर बहुत सारे पेलोड है, बहुत सारे पेलोड। जैसे इन्होंने स्क्रिप्ट टैग से बना रखा है, इम्बेड टैग से बना रखा है, एस बी जी टैग से बना रखा है एक्सेस पेलोड, और सबका एक ही काम है एक्सेस लाना। लेकिन उससे भी बेस्ट क्या है, उससे भी बेस्ट है जब हम यहाँ जाएँ पोर्टस्विगर एक्सेस चीट शीट, और आई कैन गारंटी यू ये one of the best resource है। अब जैसे इसमें क्या सारे टैग इंक्लूडेड है। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को मन कर रहा है कि मैं, मैं टेम्पलेट टैग, टेम्पलेट टैग से एक्सेस पाऊँ, ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टेम्पलेट और उस, इसको कहते हैं टैग और इसको कहते हैं हैंडलर, ठीक है। अब स्क्रिप्ट टैग को छोड़ के बाकी आपको हर जगह ऑलमोस्ट हैंडलर की ज़रूरत पड़ेगी एग्जीक्यूट कराने के लिए पेलोड। तो हैंडलर के अंदर ही अपना जावा स्क्रिप्ट इंक्लूड हो पाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे डिफरेंट हैंडलर भी देख सकते हैं, इसमें से बहुत सारे हैंडलर भी ब्लॉक्ड होते हैं कभी-कभी। तो इससे हम यहाँ से डायरेक्ट उठा के कॉपी पेस्ट कर सकते हैं अपना पेलोड और देख सकते हैं। तो ये अपना है reflected XSS into H T M L context with most tags and attributes block, ठीक है। तो हम यहाँ पे अगेन Reflected XSS है हमारा, हम बिंग सर्च मारेंगे, बिंग बैटमैन आपको जो मन करे उससे आप स्टार्ट कीजिए। एक जगह रिफ्लेक्ट हो रहा है, आ जाइए हम पहले ओपन क्लोज टैग देखते हैं। आप देख सकते हैं ओपन और क्लोज टैग रिफ्लेक्ट हो रहा है। अब जैसे क्या है, एक और बात ध्यान रखना है, जैसे अगर हम ऑलरेडी किसी टैग के अंदर है, मान लीजिए हम हेडर टैग के अंदर हैं, ठीक है, तो आप बस कुछ मत कीजिए। अगर आप हेडर टैग के अंदर हैं तो हमें ओपन, ओपन टैग की और क्लोज टैग की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। आप सिंपली यहाँ पे जाइएगा, आप हेडर टैग सर्च मारिएगा, अगर होगा तो उसमें से आप डायरेक्ट उठा के पेलोड डाल के अपना एक्सेस पा सकते हैं। देखिए जैसे हेडर टैग है, इसी का पेलोड आ गया बहुत सारा, तो आप डायरेक्ट उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम किसी टैग के अंदर नहीं है तो हमें अब टैग क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर हम सबसे पहले अपना स्क्रिप्ट से स्टार्ट करते हैं, आप देख सकते हैं टैग इज नॉट अलाउड, ठीक है। अब स्क्रिप्ट नहीं है। अब ऑसम एक्सेस के पेलोड में हमारे पास मान लीजिए पहले ए टैग था, ठीक है, ए टैग हम कॉपी किए, ठीक है, यहाँ पे ए टैग डालें, ये भी ब्लॉक था, ठीक है। डिटेल्स टैग लाइए हम डाल के देखते हैं, डिटेल्स टैग भी ब्लॉक है, S B G tag, S B G भी ब्लॉक्ड है, आई फ्रेम टैग, आई फ्रेम भी ब्लॉक है। अब मानिए हम कोई बिंग टैग डालते हैं, अब क्या ये बिंग कुछ भी है, मतलब ये कुछ भी टैग बना दिया मैंने जो कि एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पे, जैसा कि ये इसका नाम है reflected access with most tag and attributes block, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारा जिस एट्रीब्यूट इसको बोलते हैं और हैंडलर भी, तो ये सब ब्लॉक्ड है, ठीक है। तो हमें ऐसा कोई टैग सोचना है। अब मानिए हम डी थ्री टैग एक बार यूज करते हैं, आइए यहाँ पे जो हमारे औसम भाई ने बता रखा है, ठीक है, डी थ्री टैग भी आ जाएगा। मान लीजिए हेडर टैग का ही जैसे हम बात कर रहे थे, हेडर टैग ब्लॉक्ड है, एच टी एम एल भैया ब्लॉक्ड है, एच टी एम एल टैग भी ब्लॉक्ड है, बहुत सारे टैग है। अब जैसे हम इसमें से और भी कुछ कुछ ट्राई करते हैं, प्लेन टेक्स्ट, पिक्चर, पैरम, आइए ये तीनों भी ट्राई करते हैं, पिक्चर, पैरम और क्या था, प्लेन टेक्स्ट, ये सब ब्लॉक्ड है। लेकिन इन्हें पता नहीं है कि हम कस्टम टैग भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कस्टम टैग का भी आई थिंक कस्टम टैग, ठीक है। तो कस्टम टैग के साथ भी ऑप्शन पॉसिबल है। कस्टम टैग में बस यही होता है कि आपका जो स्टार्टिंग है ना वो इससे होना चाहिए, लाइक, लाइक एक, एक कैप, एक आपको वर्ड से होना चाहिए, ना ही नंबर से ना ही कोई सिंबल से, ठीक है। अब इसमें और भी तरीका था बाईपास करने का, जैसे अगर इसमें ये, जैसे ये भी ब्लॉक था, ये बहुत तरीके की चीज़ें थी, ठीक है, मतलब बहुत तरीका है बाईपास करने का। ये एक दो मेथड मैं दिखा रहा हूँ। ये बिंग टैग मान लीजिए हमने यूज किया, बिंग से ही हम बाईपास करेंगे, लाइक बिंग भी नहीं, हम बैटमैन यूज करेंगे, बैटमैन। आप देख सकते हैं एग्जैक्टली बैटमैन ऐसा ही यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। अब हम यहाँ पे डालते हैं कस्टम टैग में, ठीक है। कस्टम टैग हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। अब हम ऑन फोकस वाला ही मान लीजिए ले लेते हैं, इसको हम पहले ओपन करते हैं और यहाँ से कॉपी कर लिया हमने, ठीक है। टैग का नाम हम एक्सएसएस की जगह कस्टम टैग कर देंगे, ठीक है। यहाँ हम डालेंगे Batman because we are fan of Batman, ठीक है। अब हमने कर लिया, ठीक है। अब आप देखिएगा, ओके, अब क्या है कि पहले अब हिट एंड ट्रायल आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब पहले इतना चीज़ रिमूव कर दीजिए आप, ठीक है। आप देख सकते हैं आपका बैटमैन टैग अलाउड है, लेकिन उसके साथ और भी चीज़ें जैसे ऑन फोकस जो यूज हो रहा है वो अलाउड नहीं है, ठीक है। तो आप परसेंट ट्वेंटी डालिए, ठीक है। अब देखिए ऑन लोड, ऑन लोड डालते हैं, ऑन लोड ब्लॉक्ड है, ऑन फोकस ब्लॉक्ड है, क्या ऑन फोकस इन भी ब्लॉक्ड है, ऑन फोकस इन भी ब्लॉक्ड है। ऐसे हम और भी चीज़ें ट्राई कर सकते हैं, जैसे, जैसे मान लीजिए ऑन ब्लर, यहाँ पे सब है, आपको बस hit and trial, hit and trial करना पड़ेगा। ऑन ब्लर भी ब्लॉक्ड है, ठीक है। यहाँ से ये भी आ जाओ, रिमूव कर देते हैं, ऑन ब्लर हो गया, ठीक है। और भी देखते हैं, आइए On click on context menu ये वाला ये हम डाल के देखते हैं। आई बिलीव ये भी ब्लॉक्ड होना चाहिए। एक्चुअली बहुत तरीका है, ठीक है। जैसे अब देखते हैं इसमें अलाउड क्या है, ठीक है। आप देख सकते हैं ऑन एरर अलाउड है, ठीक है। ये यहाँ पे क्या ऑन एरर था भैया? ऑन एरर भी था, ठीक है। ऑन एरर जबकि one of the most use है। अब जैसे ऑन एंडेड हम दिखाते हैं, ऑन एंड ऑन एंड भी ब्लॉक्ड है, ऑन एरर ऑन एरर भी ब्लॉक्ड है, I M G okay. तो बेसिकली मतलब बहुत सारी चीज़ें अपनी यहाँ पे देखिए, जैसे हम देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने ऑन रिसाइज को रख के सब ब्लॉक्ड कर दिया है, सारा का सारा ब्लॉक कर रखा है, ठीक है, ऑन रिसाइज को छोड़ के। अब क्या है कि अगर ऑन रिसाइज को छोड़ के सारा का सारा ब्लॉक्ड है तो ऑफ कोर्स हम लाइक ईजिली इसे बाईपास नहीं कर पाएंगे। बट अब जैसे मैं आपको और तरीका दिखाता हूँ बाईपास करने का, क्या हम ऐसा कर सकते हैं? आइए ट्राई मारे। ओके ओके, मैं तो लैब में नहीं कर रहा था। अब जैसे यहाँ पे ऑटो फोकस किया है मैंने, on percent zero A on वो ओके, अभी भी हमें ब्लॉक कर रहा है, हो सकता है परसेंट जीरो के चलते ब्लॉक कर रहा हो। ओके, बेसिकली आप ये वाला ही पेलोड डालिएगा तभी काम होगा। और ये आप सिंपली कुछ नहीं कर सकते हैं, आप पेलोड उठा के मतलब डाल सकते हैं, मतलब आप पे आप क्या करना चाहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप बाईपास कर पाएंगे, ठीक है। जैसे हमने ये ऑन रिसाइज डाला, ठीक है, तो ये एक्चुअली में सिर्फ बॉडी, अब जैसे बैटमैन टैग हम यूज करते हैं एक बार, बैटमैन, ठीक है, बैट बैटमैन के साथ भी इन्होंने अलाउ कर रखा था, लेकिन बॉडी आइए यूज करते हैं, ठीक है, बॉडी के साथ भी है, ठीक है। अब जैसे हम इसको ऐसे बंद करें, ठीक है, तो आई बिलीव ये एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, कुछ कारण हो सकता है, ठीक है, क्योंकि पेलोड यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग तरह, ओके आई फ्रेम के अंदर इन्होंने डाल रखा है, ओके, इन्होंने I frame I believe allowed किया है। बेसिकली आप बेसिकली इसी तरह आप इंजेक्ट करके आप बेसिकली एक्सप्लॉइट कर सकते हैं आगे जा जाके, ठीक है। जैसे जैसे एक सेकेंड, ऑन रिसाइज, जैसे आपको रिसाइज में है ना, जैसे आपने आपने पेज ऐसे किया रिसाइज, आप देख रहे हैं जैसे ही मैंने पेज रिसाइज किया ये एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से इस तरीके से हर चीज़ का हैंडलर हैंडलर अलग है। जैसे जैसे अब इसका नाम है ऑन बिफोर इनपुट, आप जैसे इनपुट डालने से पहले हो जाएगा, ठीक है। टॉगल ऐसे हिलाना, ऑन ब्लर, अगर आप ऐसे ब्लर कहीं करते हैं, ठीक है। ऑन क्लिक, क्लिक करने पे होता है, जैसे हम इसको ओपन करें, ठीक है, आप क्लिक कीजिएगा तो ये एग्जीक्यूट होगा, क्लिक एग्जीक्यूट। तो हर हर चीज़ का अलग है, ठीक है। अब जैसे हम इसमें और भी कुछ कुछ ट्राई करना चाहेंगे, ठीक है, जैसे हम कोई यूनिक सा चुनते हैं, आ, ये वाला चुन लीजिए, on pointer up, let's try to see क्या ये भी ब्लॉक्ड है। ओके, ये भी अलाउड नहीं था हमारे लिए। अब हम इसमें स्पेस डालें, क्या ये भी है? अगर हम इसके पहले भी ऑन अगर लिख दें, बेसिकली आपको सब चीज़ ट्राई करना पड़ेगा, जो जो आपके पास है, जो जो आप मेथड लगा सकते हो, ठीक है। बहुत बार क्या होता है, जैसे मैंने इसके बीच में डबल कोट्स डाल दिया तो उससे भी काम हो गया। मतलब आपके पास जितने भी बाईपास मेथड है आपको सब ट्राई करने पड़ते हैं एक सिंपल एक्सेस अचीव करने के लिए इन दी एंड, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर ये ऐसे, जैसे हम मैंने ओपन टैग क्लोज टैग डाला है, ठीक है, लेकिन मैं इसको ऐसे कर दूं, ठीक है, इक्वल्स टू प्लेन। अब आप देख सकते हैं ये ऐसा रिफ्लेक्ट हो रहा होगा। अब मैंने ऑन पॉइंटर अप से भी यहाँ पे अचीव कर लिया होगा। आप देखो बॉडी, अब क्या किया मैंने, ऑन पॉइंटर अप से भी अचीव कर लिया, ठीक है। यहाँ पे देखा मैंने इस, कितना क्लेवर बाईपास किया, ठीक है। ये इसको भी कंस, अब जैसे ऑन लोड भी अगर मैं यूज करूँगा यहाँ पे तो ये काम कर जाएगा। अब यहाँ पे हमें, जैसे यहाँ पे क्या था, इन्होंने H T M L context with mode tag and attribute block कर रखा था, ठीक है। तो हमने हिट एंड ट्रायल से ऑन रिसाइज के अलावा सारा चीज़ अलाउ करवा दिया यहाँ पे, सारा चीज़। जैसे जैसे अगर हम इसको हटा दें और ऑन लोड ट्राई पर, आप देख सकते हो ब्लॉक हो जाएगा। बट इसको जब हम डाल रहे हैं, ठीक है, तो ये आपको ना बेसिकली समझना पड़ेगा कि एप्लीकेशन एक्चुअली में काम कैसे करता है। जैसे प्रिंट है, प्रिंट में ये प्रिंट करवा रहा है, अब अलर्ट अलर्ट करवा रहा है ये, ठीक है, कंफर्म भी एक आपका ये है, ठीक है। अब क्या ये तीन डिफरेंट चीज, चीज होते हैं पेलोड के। एक नॉर्मल पेलोड में तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। और जैसे ये एक बॉडी टैग का पेलोड हो गया, ठीक है, इसमें तीन पार्ट हैं। पहला टैग, ठीक है, टैग भी ब्लॉक हो सकता है, हैंडलर, और ये हो गया आपका एग्जीक्यूट कराने के लिए जावा स्क्रिप्ट। और जैसे अगर आप ऑसम लैब्स पे जाएं, ठीक है, ये आपका टैग के लिए डिफरेंट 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 डिफरेंट, ठीक है। अब आइए, ये सारा हमारा टैग हो गया, ये हो गया हमारा नया नया handler, on toggle, on aux click, on double click. और ऑन ऑक्स क्लिक मैं बोल सकता हूँ one of the least detected है, ठीक है। जैसे अगर मैं यहाँ पे अभी भी ट्राई करूँ, ठीक है, बैटमैन ऑन ऑफ़ क्लिक, यहाँ पे ब्लॉक हो जा रहा है, लेकिन बहुत सारे ऑनलाइन केसेस में ये नहीं भी ब्लॉक होता है, ठीक है। तो ये सब भी यूज कर सकते हैं। और फाइनली एग्जीक्यूट करने के लिए अब आपको देखना पड़ेगा कि तीन चीज़ों में आपका फिल्टर कहाँ है। अगर आपका अलर्ट फिल्टर आ रहा है, आप कंफर्म लिखो, आप कंफर्म इस तरीके से लिखो, आप ये वाला कंफर्म लिखो। कंफर्म अगर डिटेक्ट हो रहा है तो आप कंफर्म को प्रिंट या प्रॉम्प्ट में कन्वर्ट करो और इस तरह का मैकेनिज्म यूज करो। तो हजारों तरीके हैं आपको Reflected XSS बेसिकली बाईपास करने के लिए। ओके, नाउ कंटिन्यू करते हैं एक और लैब में, ठीक है, और उसके बाद फिर हम स्टोर डॉम या स्टोर एक्सेस इस कोर्स में देखेंगे, ठीक है। <clears throat> अब क्या है, नेक्स्ट लैब हम ट्राई करते हैं, ठीक है। जैसे, जैसे ये वाला कर लिया हमने अभी, कस्टम वन सेम ही था, ठीक है। अब क्या है, XSS in canonical link tag, ये एक इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिफरेंट है, हम वो देखेंगे, ठीक है। अब ये वाला एक इंपॉर्टेंट Reflected XSS है, तो ये दोनों, ये तीनों हम एक्चुअली में, ये दोनों या ये तीनों हम देखने का कोशिश करेंगे, ठीक है। अब आइए Reflected XSS in canonical link tag देखते हैं, ठीक है। ये जो कैनोनिकल लिंक टैग है ना, ये एक तरह का यूनिक XSS है, पहला चीज। दूसरा चीज, इस टाइप के जो XSS होते हैं, इसका एक्चुअली में रिसर्च भी जो है ना, पोर्टस्वीगर ने ही किया था, और ये सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ मैं डायरेक्टली कह सकता हूँ, ये जैसे अगर मैं इंटरनेट पे भी सर्च करूँ, ठीक है, तो इन पे ना एक्चुअली पोर्टस्वीगर का रिसर्च भी है, ठीक है। जैसे, जैसे कैनोनिकल लिंक टैग और हिडन और इनपुट हिडन टैग XSS आप कह सकते हैं पोर्टस्वीगर। तो इन्होंने ही खुद का रिसर्च निकाला हुआ है, ठीक है, देख सकते हो आप इनका रिसर्च है। और ये जो है ये मोस्टली आपका फायरफॉक्स में ही अब मोस्टली काम करता है, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे इसे भी कैसे करना है। तो हो सकता है सेम जगह हो, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कहीं कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप डायरेक्ट व्यू पोस्ट पे मान लो हमने क्लिक किया, ठीक है। अब हमने यहीं पे बिंग डाल दिया, ठीक है। अब आप पोस्ट आईडी हम अलग नहीं कर सकते हैं, चार ही डालना है, ठीक है, चार ही डाला भैया। अगर हम पोस्ट की जगह ऐसा कुछ डाल दे तो ये भी नहीं फाउंड हो रहा है, ठीक है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे टेस्ट डाल रहे हैं, टेस्ट अब हम सर्च करते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे लिंक कैनोनिकल में हमारा टेस्ट व्यू है, ठीक है। तो इस तरीके से XSS कहीं भी हो सकता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब आप देख रहे हो हम यहाँ पे कोड ब्रेक कर पा रहे हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे आइए देखते हैं क्या ओपन टैग और क्लोज टैग पॉसिबल। अब आप देखोगे कि ये जो जो दोनों था ये हमारा इनकोड हो जा रहा है। अगर आप टेस्ट देखो तो बस एक ही जगह रिफ्लेक्ट हो रहा है और अपना ओपन टैग और क्लोज टैग ब्लॉक्ड हो जा रहा है। तो अब प्रॉब्लम क्या है कि जो भी एक्सएसएस है वो हमें लिंक टैग के अंदर फाइंड करना है, ठीक है, क्योंकि हमने हम यहाँ से तो बाहर आ गए, ये H R E F attribute से हम बाहर आ गए और आप देख सकते हो यहाँ से बाहर। अब अगर मान लो मैं डबल कोट ट्राई मारता हूँ, ठीक है, तो डबल कोट भी खत्म हो जा रहा है। अगर हम इसी के अंदर रहेंगे ना तो हम कुछ भी पेलोड डालेंगे ये एच आर ई एफ का वैल्यू ही कंसीडर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ सिंगल कोट से हम ब्लॉक्ड हो जा रहे हैं। तो लेकिन अगर हम सिंगल कोट डाल के एक बार H R E F attribute से बाहर आ गए, आप देख सकते हो इसका कलर भी चेंज हो गया। इसका अगर ब्लू कलर है तो इसका आप देख सकते हो हल्का ब्राउनिश कलर है। तो ये बेसिकली आपका एक तरह का हैंडलर और आप कह सकते हो एट्रीब्यूट हो गया, ठीक है। अब क्या है कि हम जैसा कि यहाँ पे हम देख सकते हैं, हम यहाँ पे लिंक टैग के बाहर आना पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये दोनों अपना टैग बंद हो रहा है, ठीक है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले भी बोला था, सबसे बेस्ट जो चीज़ है वो है आपका इनका ये। अगर आपको टैग वाइज अगर फाइंड करना है, अगर मान लो मैं यहाँ पे लिंक टैग के जगह यही चीज़ मेरा इनपुट टैग में हो रहा होता, डिफ टैग में हो रहा, तो तो कुछ नहीं करना था, मेरे को पोर्ट फिगर के चीट शीट पे जाना था, मेरा यहाँ है लिंक टैग, ठीक है। अब इसमें हम ढूंढेंगे एच आई जे के एल, आप देख सकते हैं यहाँ लिंक टैग पे मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पे इवेंट ऑल इवेंट पे, ठीक है। अब क्या है, event that do not require interaction, do require do not require user interaction, ठीक है। तो ये बटन टैग पे, ये एक्चुअली लिंक टैग पे है भी नहीं, ठीक है। अब आप देख रहे हो लिंक टैग के लिए ऑलमोस्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि जैसे कुछ कुछ जो टैग होते हैं ना, एक सेकंड, क्या मैंने सर्च भी किया है कि नहीं, एक बार मैंने खुद अपने दो आप, ओके, मैंने लिंक टैग जैसे एल आई टैग पे किया तो यहाँ पे डू ऑप्शन हमारे पास आ रहा था, बट हमारे यहाँ पे लिंक टैग के लिए आप देख सकते हो सब चीज़ खत्म हो जा रहा है। जैसे अगर मैं लिंक यहाँ पे सर्च भी करूँ तो एक ये आ रहा है बस event that do not require user interaction, but यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एंड में स्क्रिप्ट अलर्ट वन डालना पड़ रहा है, तो वो हमें हम कर नहीं सकते हैं, ठीक है। या यहाँ पे हम ये कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए ब्राउजर बेस्ड है तो यहाँ पे ये भी नहीं बेस्ड होगा। क्या ये कर सकते हैं, तो इसके इसके लिए भी जैसे अब क्या है ना, अब यहाँ पे आर ई एल का ऑलरेडी आप वैल्यू देखोगे सेट हो चुका है, ठीक है। कैनोनिकल उसमें ये एक तरीके का आप बोल सकते हो सिंपली रिसर्च मटेरियल टाइप का है, और उसका रिसर्च मटेरियल आपको डायरेक्ट यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। और इन्होंने जो पेलोड डाल रखा है वो कुछ नहीं करना है, सिंपल यही डालना है। आप सिंपल ये चीज़ उठाओ, एक्सेस की ऑन की की अलर्ट, ठीक है।
आप और यहाँ पे इन्होंने डबल कोट सीट किया, हम यहाँ पे सिंगल कोट सीट करेंगे क्योंकि सिंगल कोट से हम बाईपास कर पा रहे हैं। और देखो जैसे इन्होंने पेलोड में डबल कोट यूज किया, लेकिन हमारा डबल कोट काम नहीं आएगा क्योंकि वो यू आर एल इनकोडेड हो जा रहा है, ठीक है। ये परसेंट ट्वेंटी भी हमारे साथ दिक्कत कर रहा है, ठीक है, तो हम इसको भी हटा देते हैं। ओके, तो एक काम करते हैं, इसको हटा देते हैं, ऐसे कर देते हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हो ऑन क्लिक, अब ऑन क्लिक के बाद अलर्ट को भी हम सिंगल कोट में डाल देंगे। अब आप देख सकते हो आपका पूरा ऐसे पेलोड, और यहाँ पे जैसे एक बच जा रहा है तो हम यहाँ पे हटा देते हैं। अब आपका ये पेलोड प्रॉपर तैयार हो चुका है, ठीक है। अब हमें कुछ नहीं करना है, इसको ऐसे किया, ठीक है, और इन्होंने बोल रखा है, आप देखोगे अपना क्लिक करो ऑल्ट शिफ्ट प्लस एक्स, ठीक है, हम दबा के देखेंगे अल्ट शिफ्ट एक्स, आप देख सकते हो यहाँ पे अलर्ट हो रहा है। तो ये लिंक टैग के साथ ही एक स्पेसिफिक कंडीशन है। अगर यही इनपुट टैग में हमारा रहता तो हम इनपुट टैग वगैरह वाला भी कर पाते, ठीक है। अब हम दूसरा लैब देखते हैं, ये हमारा कैनोनिकल वाला ठीक हो गया, ठीक है। अब हमारा कैनो और Reflected XSS का हम दूसरा लैब देखेंगे, ठीक है। हम्म, अब आइए हम चलते हैं सेकेंड लैब, ठीक है। सेकेंड लैब है reflected XSS into JavaScript string and single quote lab, ठीक है। अब मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, अभी तक जो हमने एक्सएसएस देखा है, आई कैन गारंटी यू वो सब जो एक्सएसएस है ना आजकल लेस फाउंडेबल है, ठीक है, बहुत कम पाए जाते हैं। बट ये जो एक्सएसएस है reflected XSS into Java JavaScript string with single quote and black escape, या फिर ये वाला जो है जो इसके नीचे था हमारा, ठीक है, ये जो दोनों है आई कैन गारंटी यू आज के टाइम पे सबसे ज्यादा अगर कोई पाया जाता है तो यही पाया जाता है, ठीक है। कैसे हम आइए आप देखते हैं, ठीक है। और एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे नेक्स्ट वीडियो में हमारा स्टोर एक्सेस रहेगा तो उस टाइम पे हम इतने सारे वेरिएशन नहीं देखेंगे, हम बेसिकली वल्नरेबिलिटीज़ के बारे में सीखेंगे इंस्टेड ऑफ हम इतना ज़्यादा वेरिएशन देख के, क्योंकि हम ये पहला एक्सरसाइज हम सीख रहे हैं, हम इसीलिए इतना ज़्यादा वेरिएशन यहाँ पे देख रहे हैं। जैसे अगेन हम यहाँ पे सर्च अपना मारेंगे बिंग, ठीक है। आप Reflected XSS में आप बिंग देख सकते हैं। अब देखोगे इस बार बिंग तीन जगह हो रहा है, ठीक है, लेकिन ये डिस्टर्बिंग करके कुछ है। हम यहाँ पे श्योर होने के लिए बैटमैन डाल लो, आप बैटमैन डाला, आप देख सकते हो अपना जो बैटमैन है वो भैया दो जगह रिफ्लेक्ट हो रहा है। हल्का अगर मैं बड़ा भी कर दूं, आप देख रहे हो बैटमैन दो जगह रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो दोनों जगह हम एक्सेस अच्छी चांसेस है कि हम कर सकते हैं, ठीक है। अब आओ मैं डालता हूँ अपना हथियार, ठीक है। अब आप देखोगे पहला जगह जो बैटमैन था, ठीक है, वहां पे अपना तो भैया यही इनकोड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे तो हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। आप अब हमारा लेगेसी पेलोड क्या होता है, स्क्रिप्ट अलर्ट स्क्रिप्ट। अब आप बोलोगे कि हमारा तो एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए था क्योंकि हमने अपना लेगेसी पेलोड ट्राई कर दिया, ब्रह्मास्त्र चला दिया। अब चलो ओपन करके देखते हैं क्या हमारा एग्जीक्यूट हो रहा है। नहीं हो रहा है। रीजन बिहाइंड क्या है कि जब भी कोई चीज स्क्रिप्ट टैग के अंदर रहता है वो एक Java as a Java script बन जाता है। अगर हम इसके अंदर जैसे अपना दूसरा पेलोड भी डालें, जैसे जैसे अगर आप I M G tag भी डाल लो, या फिर आप जैसे बोलोगे कि नहीं आप इसे स्केप करो, ठीक है, मैं इसे स्केप भी करूँगा कोना कॉलम, ठीक है, और उसके बाद अगर मैं ये भी डाल दूँ, ठीक है, तो चलो ये भी डाल देता हूँ। अगर मैं अब डालूँ, ठीक है, जो आप बोल रहे थे, ठीक है, इस स्क्रिप्ट या आप स्क्रिप्ट छोड़ दो, मैं एस बी कोई और दूसरा इमेज वाला डालता हूँ, image S R C X on error alert. अब आप देखोगे, ठीक है, सेम चीज आ रहा है यहाँ पे जो हमने वहाँ पेलोड में डाला, लेकिन आप कलर देख रहे हो, इसका कलर जो ब्राउजर दिखा रहा है वो एक टेक्स्ट की तरह दिखा रहा है, वो एक जावा स्क्रिप्ट की तरह दिखा रहा है। और ये एक जावा स्क्रिप्ट नहीं है, ये एक I M G tag है। तो हमें यहाँ पे प्रॉपर जावा स्क्रिप्ट के फॉर्म में डालना पड़ेगा, किस, किसी त, ऐसी तरह से डालना पड़ेगा कि यहाँ पे हम डायरेक्ट जावा स्क्रिप्ट डालें तब भी एग्जीक्यूट हो पाएगा। अभी जैसे हम टैग डाल रहे हैं ना जावा स्क्रिप्ट में, तो ये पूरा जावा स्क्रिप्ट में ही एरर आ जाएगा। जैसे अगर मैं इसे ओपन करके दिखाऊं आपको, और आप कॉन्सोल टैब में जाओ एक बार, ठीक है, हम इसको, ठीक है, आप कॉन्सोल टैब में जाओ तो आप देखोगे कि यहाँ पे कुछ कुछ एरर आ रहा है, हो सकता है कोई और भी एरर हो, लेकिन ये ऑलरेडी अपना जावा स्क्रिप्ट में एक एरर क्रिएट कर देगा, ठीक है। लेकिन अब क्या है कि स्क्रिप्ट के अंदर जब हम स्क्रिप्ट टैग के अंदर जब हमारा चीज़ रिफ्लेक्ट हो, मतलब टैग यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग के बीच में हमारा जब रिफ्लेक्टेड हो, तो यहाँ पे दो मेथड या तीन मेथड मोस्टली होते हैं। पहला चीज़ हो गया आपको, सबसे पहला चीज़ हो गया आप स्क्रिप्ट टैग को डायरेक्ट क्लोज कर दो, आप स्क्रिप्ट टैग स्टार्ट मत करो, पहले आपको स्क्रिप्ट टैग क्लोज करना पड़ेगा और उसके बाद आप फिर कोई भी पेलोड डाल सकते हो स्क्रिप्ट टैग क्लोज करने के बाद, क्योंकि हम एक बार स्क्रिप्ट टैग से बाहर आ गए फिर तो हम नॉर्मल की तरह भी काम कर लेंगे ना। दूसरा हो गया दूसरा मेथड हो गया। अब क्या है कि हम ऑलरेडी एक स्क्रिप्ट टैग के अंदर है तो हमें बाहर क्यों आना है? अगर हम सिंपली इसको बाईपास करके यहाँ पे सिर्फ ये सब हटा के सिर्फ अलर्ट डाल दें तो हम ऑलरेडी एक स्क्रिप्ट टैग के अंदर है, हम ऑलरेडी अपना जावा स्क्रिप्ट डाल सकते हैं और अलर्ट एक जावा स्क्रिप्ट है, तो हम अगर डायरेक्ट यहाँ पे अगर सही टैग के हिसाब से जावा अलर्ट डाल दें, यहाँ ये सब कोड्स बाईपास करके, ये सिंगल कोड्स वगैरह, ठीक है, तो हम ऑलरेडी एक्सेस अचीव कर लेंगे। इन प्रॉब्लम क्या आ रही है, जब आप यहाँ पे सिंगल कोड डाल रहे हैं हम, ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पे एक बैक स्लैश लग जा रहा है। तो अगर किसी भी चीज़ के पहले बैक स्लैश, अगर यहाँ पे डबल कोट से उसके पहले ब्लैक स्लैश है, तो बेसिकली उसको वॉइड कर देता है, वो यूजलेस हो जाता है, ठीक है। जैसे आप देखोगे बेसिकली अगर मैं यहाँ पे डायरेक्ट अलर्ट भी डालूँ, ठीक है, ये दूसरा मेथड है एक्चुअली इसको बाईपास करने का, मैं गारंटेड से कह सकता हूँ, ठीक है। बैटमैन हमारे कोई, तो अब प्रॉब्लम ये आ रही है सिंपली कि अब हम इसको यहाँ पे ओपन करके देखते हैं, ये बेसिकली कोई एरर तक नहीं कॉज कर रहा है। रीज़न सिंपल है कि अभी भी जो हम है ना, ये सिंगल कोट्स के अंदर है, क्योंकि यहाँ पे जो हम सिंगल कोट्स डाल रहे हैं वो उसके पहले एक बैक स्लैश स्लैश आ जा रहा है, तो ये जेसन में एक होता है, उसमें नल एंड वॉइड हो गया। तो यहाँ पे हमारे पास पहला मेथड ही बचता है जो कि स्क्रिप्टिंग टैग क्लोज करने का, और कोई उपाय नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अब हम यहाँ पे बैटमैन डाल चुके हैं, ये सब हटाओ, हम चुपचाप स्क्रिप्ट टैग क्लोज करते हैं। अब आप देखोगे यहाँ तक हमारा सिचुएशन खत्म हो गया। अब हम स्क्रिप्ट टैग के बाहर आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम कुछ भी डाल दें, I M G वाला पेलोड डाल दें या फिर स्क्रिप्ट ओपन स्क्रिप्ट क्लोज वाला कुछ भी, लेगेसी पेलोड कुछ भी चलेगा आपका, ऑन एरर अलर्ट, ठीक है। अब देखोगे अपना भैया कलर भी चेंज हो गया इस बार, जो हमने I M G tag डाला तो हम देख सकते हैं इसका कलर भी यहाँ पे चेंज हो रहा है, ठीक है। तो अगर हम इसको डायरेक्ट टैग से करें तो आप देखोगे हम एक्सेस अचीव कर पा रहे हैं। और I can guarantee you guys, जो आज के टाइम पे जो सबसे ज़्यादा लोग एक्सेस फाइंड करते हैं वो स्क्रिप्ट टैग के अंदर ही करते हैं। क्यों? होता क्या है कि डेवलपर को पता है, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे आपने देखा जो भी आप टैग अंदर डाल रहे हो वो मोस्टली ब्लॉक्ड हो रहा है। एक स्क्रिप्ट टैग ही हमारे पास ऑलमोस्ट ऑप्शन बचा था उसको बाईपास करने का। और ये मोस्टली आप देखोगे आ, आ, ये जो 90% वेब एप्लीकेशन फायरवॉल है या फिर कोई भी वेबसाइट है वो एटलीस्ट स्क्रिप्ट टैग को तो भैया ब्लॉक करेगी ही करेगी ना, क्योंकि ये लेगेसी पेलोड है। तो इसीलिए डेवलपर बिना सोचे समझे बिना फिल्टर किए यहाँ चीज़ें डाल देते हैं और हम किसी ना किसी तरीके से इसको बाईपास करने में कभी कभी मोस्टली सफल होते हैं, ठीक है। अब आइए जो लास्ट लैब है आज का हमारा वो देखेंगे और कंक्लूड करेंगे कि हमने अभी तक सीखा क्या है। हमने मोस्ट ऑफ द तरीका सीख लिया है, या फिर अगर किस तरीके के कंडीशन में हमें क्या क्या अपना नुस्खा आजमाना है एक्सेसेस को बाईपास करने के लिए। सेम चीज़ जैसा हमने Reflected XSS में आजमाया है नुस्खा, स्टोर्ड XSS में भी सेम चीज़ होता है, बस कंडीशन अलग होते हैं थोड़े। तो हम सेम नुस्खा वहाँ भी आजमाएंगे जो हमने यहाँ पे सीखा है।
अब जैसे मैंने बोला था कि आपका लास्ट जो है ये बचा हुआ है जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद जो आप है आप खुद से सीख सकते हैं, ठीक है। जैसे आई बिलीव ये वाला भी हमने सॉल्व किया था, जस्ट वन सेकेंड, या बैक स्लैश एस्केप, ठीक है। अब हमारा ये बचा है, ठीक है, तो हम बस इसे करके आज का लैब कंक्लूड करेंगे, ठीक है। बाकी हम कट कर दे रहे हैं। आप इसको लाइव वेबसाइट पे जाके फाइंड कीजिए, आई गारंटी कि आपको बहुत सारे कंडीशन मिलेंगे। और जैसा कि हमने रिकॉन में ऑलरेडी पैरामीटर फाइंड करना सीख लिया, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, पैरामीटर फाइंड करना है, ठीक है। ओके, बिंग सर्च किया हमने, हम ऑलवेज बिंग बैटमैन इसी से स्टार्ट करते हैं क्योंकि हमें पता तो लगे कि Reflected XSS में रिफ्लेक्ट हो रहा है कि नहीं। सेम चीज़ दो जगह रिफ्लेक्ट हो रहा था, हमने अपना ये ये सब डाला, ठीक है। अब आप देखोगे दोनों जगह इनकोड हो जा रहा है। अब एक टेक्निक होती है डबल इनकोडिंग, ठीक है। अब जैसे तो परसेंट ट्वेंटी टू होता है अपना ये कोड, ठीक है। अगर हम इसको डबल इनकोड करें तो ये हो जाएगा परसेंट टू फाइव ट्वेंटी टू। आपको बस परसेंट टू फाइव हर चीज़ के आगे लगाना है, ठीक है। तो आप देखोगे अभी भी ये इनकोड हो रहा है, ठीक है। तो आप नॉट मच यहाँ पे आप कुछ ज़्यादा कर नहीं सकते हो अगर आपका डबल इनकोडिंग भी यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। अब देखते हैं इन्होंने एक्चुअली में कैसा किया हुआ है, क्योंकि कभी-कभी ये लोग बिजार तरीके से भी कर देते हैं। देख लो आप, मिस्टेक फ्रॉम माई साइड, ठीक है। आप जैसे आप देख रहे हो इन्होंने परसेंट ट्वेंटी टू भी ब्लॉक कर रखा है, परसेंट थ्री सी भी ब्लॉक कर रखा है और डबल इनकोडिंग भी अपना काम नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पे ये सिंगल कोट्स है, let's try that, percent twenty seven इसको कहते हैं, जैसे आपने देखा। और आप देखोगे आप यहाँ पे सिंगल टैग एस्केप कर पा रहे हो, मतलब आपका डबल कोट्स, ये ओपन टैग, क्लोज टैग, कुछ काम नहीं आया यहाँ पे। लेकिन जैसे हम ये हमने ये देखा अपना open bracket close bracket try हो रहा था और ये सिंगल कोट्स हो रहा था, ठीक है। तो अगर सिंगल कोट्स हमारा यहाँ काम कर रहा है और पिछले कंडीशन में क्या हो रहा था कि हमारे सिंगल कोट्स के पहले एक ब्लैक बैक स्लैश आ जा रहा था, यहाँ भी हमारे पास बैक स्लैश तो लेकिन है, ठीक है। लेकिन हम ट्राई करेंगे कि अगर हम बैक स्लैश के साथ अगर कुछ कर सकें बाईपास, ठीक है। आइए फिर आप अलर्ट डाल के एक बार देखते हैं, या फिर आप लैब का डिस्क्रिप्शन भी पढ़ सकते हैं थोड़ा जानने के लिए। ओके, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, ये चीज़ जो है ना आप बहुत लाइव कंडीशन में फाइंड नहीं करोगे, ठीक है। जैसे मैंने पहले बैक स्लैश डाला, फिर भी देखो कि आप डबल बैक स्लैश आ जा रहा है। तो हुआ क्या है कि इस बैक स्लैश को निगेटिव करने के लिए एक ब्लैक स्लैश तो आ गया। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं सिर्फ एक सिंपल बैक स्लैश भी डालूँ, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन एक और डालूँ, आप देखोगे ये मेरा इसे निगेट कर दे रहा है, ठीक है। बट इनके हिसाब से कि आप ये पेलोड डालो, ठीक है। लेट्स ट्राई दिस, Now let's try if if this can get executed. Okay, ये एग्जीक्यूट हो रहा है। अब मैं आपको रीजन समझाता हूँ इसका। देखो वो क्या रहा है, ये इसके चलते ना बेसिकली हो क्या रहा है, पहले तो ये वाला जो पार्ट है वो कमेंट हो गया, ठीक है। जैसे अगर मैं इसे बर्प सूट में लूँ तो आप ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंड करोगे, क्योंकि बर्प सूट इसे और कलर कलरफुल कोडिंग में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। मैं बर्प सूट ऑन करता हूँ अपना, बर्प सूट, ये मैंने कुछ एक्सटेंशन डाल रखे हैं अलग से, ठीक है, इसीलिए बर्प सूट इस तरीके से ऑन करना पड़ता है, ठीक है। लेट्स स्टार्ट दिस, ठीक है। Now simply capture it. मैं इसके दो तीन तरीके अब यहाँ पे भी बाईपास के आपको समझाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे हमने कैप्चर किया, थोड़ा सा time, okay the problem is कि यहाँ पे मैं लॉग्ड इन नहीं हूँ इसके साथ, तो ये एक प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो ये एक्चुअली हो क्या रहा है, सिंगल टैग डालने के बावजूद भी ये सही से हमें ब्लॉक नहीं कर पा रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे अगर आपको नेक्स्ट क्लास में मैं आपको स्टोर एक्सेस में भी एक केस दिखाऊंगा, ठीक है, कि आप बेटर अंडरस्टैंड कर सको, ठीक है। जैसे अगर मैं यहाँ पे मान लो सिंगल कोट डाल के, ठीक है, अगर मैं ये भी कर दूँ, ठीक है, लेट्स ट्राई टू सी क्या एग्जीक्यूट हो रहा है कि नहीं, फिर भी एग्जीक्यूट हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम ये सर्च टर्म से बाहर आ जा रही है, जो फंक्शन है ना ये सिंगल टैग का, वो सही से हो ही नहीं पा रहा है। जैसे मैं दिखाता हूँ, आप इसको भी हटा दो, आप अब आप देखोगे शायद ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। रीज़न क्या है कि अगर हम जैसे अगर एक बैक स्लैश पहले डाल रहे हैं ना, तो वो क्या रहा है कि ये बेसिकली आप कह सकते हो कोड फट जा रहा है, ठीक है। आप बेसिकली इसको कह सकते हो कोड ही फट जा रहा है। वो क्या रहा है कि अगर आप इसके साथ ये सिंगल टैग डाल रहे हो तो एक जो अपना ये एक्स्ट्रा आ रहा है ना, वो इसके लिए दोनों एक दूसरे के लिए एक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे एटलीस्ट थ्री तीन आने चाहिए थे दो के जगह, ठीक है। आप जैसे ये इसको भी हटा दो आप सिंपली, अब देखो आप फिर भी एग्जीक्यूट कर पाओगे मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है, क्योंकि उससे कुछ नहीं होता है, ठीक है। बेसिकली हमने क्या किया है, अपने आ, अपन ने सेमी कॉलम से इसको अलग कर दिया और ये अलग हो गया आपका, ठीक है। और ये जो साथ साथ में बचा तो डबल स्लैश जो यूज होता है वो कमेंट के लिए यूज होता है, तो ये अपना एक्स्ट्रा पार्ट था। जैसे अगर मैं ये डबल स्लैश हटा दूँ तो आप देखो कि एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। जैसे डबल स्लैश हटा देता हूँ, ठीक है, डबल स्लैश हटा दिया, ठीक है, आप एग्जीक्यूट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि आप देखो कि यहाँ पे सिंटैक्स एरर आ रहा है। जैसे अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा या फिर अगर ये दिखा पाता, ठीक है, तो आप देखोगे कि यहाँ पे सिंटैक्स एरर आ रहा है। सिंटैक्स बेसिकली एरर यही है, यहाँ पे हमने एक सिंगल कोट ओपन छोड़ दिया और ये ओपन छोड़ दिया। लेकिन हम डबल स्लैश जब डाल रहे हैं तो डबल स्लैश बेसिकली होता है आपका कमेंट के लिए जावा स्क्रिप्ट में, ठीक है। हम, मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बर्प सूट में ये सारा चीज़ करके थोड़ा मोड़ा दिखाऊंगा कि आप बेटर अंडरस्टैंड कर सको, ठीक है। तो that is the end of this, this whole Reflected XSS course, okay. यहाँ पे हमने ऑलमोस्ट बहुत सारे तरीके देखे जिससे हम बहुत तरीके के कंटेक्स्ट में Reflected XSS फाइंड कर सकते हैं। हमने ये देखा कि अगर सिंपल सा अगर हम किसी टैग के अंदर नहीं है, जैसे ये वाला केस हो गया तो कैसे XSS जानना है। अगर हम मान लीजिए किसी टैग के अंदर आते हैं, जैसे एच टू टैग के अंदर अगर हमारा रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है, तब हमें कैसे ब्रेक करना है। जैसे अगर हम, जैसे हमने लिंक टैग में देखा कि हम सिर्फ लिंक टैग के अंदर ही रह पा रहे हैं, हम ओपन टैग और क्लोज टैग हमारा इंक्लूड हो रहा है, तो उसमें कैसे XSS फाइंड करना है, ठीक है। अगर हम जा, इस as a JavaScript reflect हो रहा है, यानी दो स्क्रिप्ट टैग, स्क्रिप्ट टैग के अंदर अगर हमारा रिफ्लेक्ट हो रहा है, तब हमें कैसे बाईपास करना है, ठीक है। अगर हमारा बहुत सारा टैग ब्लॉक्ड है तब हमें कैसे बाईपास करना है यहाँ पे पोर्ट फिगर पे जा जाके। हमने डिफरेंट मेथड देखें कि Reflected XSS हम कैसे डिफरेंट तरीके से बाईपास कर सकते हैं अगर ब्राउजर उस पर कोई प्रोटेक्शन डालता है। आप ये जान लीजिए कि आप बहुत ही कम कंडीशन होगा जहां आप लेगेसी पेलोड यूज कर पाएंगे, क्योंकि आज के टाइम पे जितने भी ब्राउजर तक बहुत सारी चीज़ें आजकल एक्चुअली में ब्लॉक, ब्लॉक करने लगे हैं, ठीक है। इसीलिए हमने बहुत तरीके के मेथड देखे। और क्या ये इनफ है जितने मेथड? नो, इसके अलावा भी बहुत सारे मेथड है, बहुत सारे अलग-अलग तरीका है जो बाईपास करने का है, ठीक है। जैसे नेक्स्ट क्लास में हम ये भी सीखेंगे आने वाले क्लास में वेब एप्लीकेशन फायरवॉल क्या होता है, वेब एप्लीकेशन फायरवॉल हम XSS में कैसे बाईपास कर सकते हैं, सी एस पी भी एक तरीके का XSS की तरफ, तरफ प्रोटेक्शन है, उसको कैसे बाईपास कर सकते हैं, ठीक है। तो वो सब नेक्स्ट क्लास में सीखते हैं। Thank you guys for today class, okay, let's see you in next class guys.